हे व्रिवन वेलकम बैक टू माई चैनल साई टेरो ट्रिपल सेवन मैं टेरो रीडर पुनम वर्मा आपका अपने चैनल पर बहुत-बहुत स्वागत करती हूं तो चलिए जान लेते हैं जल्दी से आपके पर्सन की आपके पार्टनर की करेंट एनर्जी क्या है आपके पर्सन की क्या है करेंट एनर्जी प्लीज डिवाइन सेवन अफ वैंस कुईन अफ वैंस क्टी नफ === सेवन आफ वैंस और यहां पे क्टीन अफ वैंस यहां पे मुझे दिखाई देराह है किसी प्रकार की ड्रामा को किसी प्रकार के struggle को टाटाबाय कर रहे हैं मुझे यहाँ पर drama मुझे दिखाई दे रहा है आप वो नहीं चाहते हैं कि कोई भी उनकी romantic life में उनकी personal life में या उनकी love life में कोई problem create करें अब यहाँ पर वो अपनी power में भी दिखाई दे रहे हैं decision making यहाँ पर energy आ रहे है कि थोड़ा सा यहाँ पर किनी चीजों के लिए decision making करना चाहते हैं कोई है फैसला जो लेना चाहते हैं अपनी जीवन को लेकर के और कोई भी ऐसा person जो इस decision को लेने में इनकी problem create कर रहा है इसकी तरफ भी नहीं देख रहे हैं अपनी power में रहने वाले हैं यह love life में अपनी है अपना कुछ न कुछ फैसला लेने वाले हैं तो बहुत जल्ब इनकी तरफ से आपको कोई फैसला सुनाई देगा दिखाई देगा कि कुछ यस इन्हों ने कुछ तो फैसला आपके लिए लेकर के आपको इस relationship को लेकर के लिए किया है चलिए और क्या है नर्जिस नाइन ओफ पैंटेकल नाइट ओफ सोट ओके तरफ यहां पर ऐसा भी दिखाई दे रहा है कि आपके परसन जो है ना वो कुछ ऐसी चीजों में चेंच आते हैं करियर को लेकर के ऐसा कोई चेंच आते हैं या कोई opportunity का वेट कर रहे हैं ठीक है और इसी वेटिंग की एनरजी को लेकर के वज़े से थोड़ा सा आप दोनों के बीज में यहां पर चीजों में misunderstanding हुई है fight हुआ है और हला कि आपका दिल दुखाना नहीं चाहते थे लेकिन चुकि करियर को लेकर के बहुत ज़्यादा obsessed थे तो yes इन्होंने थोड़ा सा आपको यहां पर हो सकता है कि कुछ कुछ चीजों में हर्ट भी किया होता होगा लेकि करेंटली मुझे दिखाई दे रहा है कि अब इन्हों इनकी जो फाइनेसर करियर को लेकर के energy है वह बहुत ही strong हो गई है और यह अपने आपको independent महसूस कर पा रहे है और इसलिए आपकी तरफ यह बढ़ते हुए दिखाई कि अब मुझे यहां पर दिखाई दे रहे हैं तो यह अब आपकी तरफ वापस आते हुए दिखाई दे रहे हैं जैसे इनको सारी चीजे सुटेबल लगी और सबसे पहली याद आपकी आते हुए दिखाई दे रहे हैं यह आपकी तरफ भागते हुए दिखाई दे रहे हैं और यह कोई ना कोई good news लेकर आते हुए दिखाई दे रहे हैं आपको लेकर के या कोई बड़ा फैसला कोई बड़ी good news आपको लेकर के यहां पर आते हुए दिखाई दे रहे हैं कुछ और energies प्लीज सुनिवर्स गाइड कीजिएगा क्या है इनके personality और क्या है current energies four of curve death देखो कुछ ना कुछ यह revive करने की कोसिस कर रहे हैं इनको पता है इनको पता है ने past में कुछ ऐसी energy थी जो कुछ ऐसी behavior थे जो नहीं करने चाहिए थे आपके साथ में और उसका लेकर के इनको पस्तावा भी है पस्तावा बहुत बड़ा है लेकिन उनको वो चीजों को बदलना चाहते हैं ठीक है बटम में कार्ड है यहां पे तटावर का यस आप दोनों को यहां अकेले हैं लेकिन यहां पे अभी यह हर चीज का सुर्वात करना चाहते हैं इनके मन में प्लानिंग तो चल रही है कि कैसे में start करूं रिस्टाट करूं चीजों को लेकिन पास्ट में इन्होंने बिना बताए आपको मोड पर छोड़ा है बिना बताए आप से अलग हुए है सायद कुछ लोगों की लिए एनरजी होगी या इन्होंने कमेटमेंट नहीं दिया है तो कहीं न कहीं इनको डर भी लग रहा है कि आप उनको एसेप्ट करोगे या नहीं करोगे ठीके कुछ चीजे यहां पर इनके लिए मिस्ट्रीस है यह भी थोड़ा सा यहां पर आपको लेकर के यहां content नहीं दिखाई दे रहे हैं कि मुझे करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए या again प्रपोज करना चाहिए और आपको जिस पोड़ पर छोड़ के गाये थे आप वहाँ पर खड़े हो या नहीं खड़े हो किसी और के साथ तो नहीं निकल गये कुछ ऐसी भी इन इसको लेकर कि क्या और एनर्जी के साथ बील करना होगा और क्या आपके लिए गाइडेंस आ रही है प्लीज टिवाइन प्लीज एंजल्स गाइड कीजेगा हाई प्रिष्टिज की एनर्जी है तो जैसे यहां पर कन्फ्यूजन बहुत सारा आपके मन में रह सकता है समझ नहीं आएगा कि लाइफ में आगे कहां बढ़ूं कैसे बढ़ूं और कहीं ना कहीं आप बहुत ही हर चीज को नाप तोल करके फैसला लेना चाहोगा आपको भी म अब आएगा तो आप उसे एसेट भी करना चाहते हो लेकिन मन में फिर भी रहेगा कि यह मुझे दुबारा से ना छोड़ के चला जाए उस तो ऐसा डर दिखाई दे रहा है दा इंपर की एनर्जी है यस आप मुझे यहां पर दिखाई दे रहा है कि आप इनको थोड़ा से यहां पर कंडिशनिंग देना चाहोगे कि अगर मेरी लाइफ में दुबारा वापास आना चाहते हो तो यह यह कंडिशन आपको फोलो करने पड़ेगी आपको यह वचन निभाने पड़ेंगे यह वचन करना पड़ेगा यह वदा निभाना पड़ेगा और यह मुझे लग कि विवरा कभी अलग नहीं हो सको क्या कि यहां पे? कि अब भी मुझे दिखाई दे रहा है जो रहा है आप दोनों इम अगल अलग अजिझ में जा रहे हो एब ड़ाओ पह बहुत ज़्सक्यदा अंप दिखाई दे रहा है चलि कुछ और देख लेते हैं कुछ और एनरजीज नाइट ऑफ सोड एंड एस ऑफ सोड ओके मैं यहाँ पर देख रही हूँ आपकी लव लाइफ में काफी चैलेंजेस रहे हैं आपके पार्टनर अपनी लाइफ में कभी भी करेक डिसीजन नहीं ले पाएं यह एक गोल की तरफ भागते रहें अगें यहां भी नाइट ऑफ सोड यहां भी नाइट ऑफ सोड यहां पर दिखाई दे रहा है कि यह बिना सुचे समझे कुछ ना कुछ डिसीजन को लेकर के आ प्रफ आपने लाइफ में जेल लिया है तो कहीं ना कहीं आप इनको समझ में आ रहा है कि मुझे क्या डिसीजन लेना चाहिए और यह मेल एनरजी दिखाई देरही कि मेल एनरजी जो अभी तक कमिट्मेंट नहीं दे पा रही थी अब वह कमिट्मेंट दे रही है अगर आप यहां पर आपको कमिटमेंट मिल रही है आप दोनों ही एक डिसीजन लेकर के बढ़ रहे हो तो यहां पर भी अगर आप कीवर्ट पड़ोगे emotional decision and union unions की energy है आप दोनों मिलते हुए दिखाई दे रहे हो और एक जो decision लेना चाहिए वो decision यहाँ पर लेते हुए दिखाई दे रहे हो आपस में बैट कर बात करके उस decision को लेते हुए दिखाई दे रहे हो ऐसा नहीं कि एक दूसरे पर decision थोपोगे एक दूसरे की सारी बातों को समझोगे communicate clearly करोगे emotions को समझोगे like, dislike, dislike को समझोगे और इसके बाद में आप टाइम लेकर करके यहाँ पर decision लेते हुए दिखाई दे रहे हुए टाइम ले रहे हो ठीके? यह सिक्स अफ का रिडिंग को claim कर रहे हैं उनका यहाँ पर साथ दिन के अंदर reunion होने के chances यहाँ पर दिखाई दे रहे हैं आप दोनों एक दूसरे के लिए ही बने हो एक दूसरे के बिना रही नहीं सकते हो रास्ते अलग भी होंगे ना तो आगे चलके मिल जाएंगे ठीक है आप नदी के किनारे हो जो साथ साथ चलते हो गाड़ी के दो पईये हो आप एक दूसरे से अलग रही नहीं सकते हो reunion है पक्का reunion है यहाँ पे आप दोनों एक साथ में जाते हुए दिखाई दे रहे हो yes what a make aard है king of cuffs का तो यहाँ पे आपके परसन बहुत ही wise one होकर के फैसलों को लेती हुए दिखाई दे रहे है भले ही थोड़ा सा पॉज ले रहे है patience रख रहे है आप भी patience रख रहे हो लेकिन यहाँ पे आपका आपके रिष्टे में healing लगते हुए दिखाई दे रहे है क्योंकि आप King of Cuff को healing की रूप में जाते हैं relationship में तो आपके जो भी आप relationship में deal कर रहे हो चाहे वो आप साथ में हो सिंगल हो या फिर sorry आप no country situation में हो या फिर आपके परसन ने ब्लॉक किया हुआ है तो यहाँ पर unblocking की energy आ रही है यहाँ पर healing हो रही है और कहीं ना कहीं अगर आप किसी को manifest कर रहे हो अपने life में तो यहाँ पर आपकी life में वो person आते हुए दिखाई दे रहा है अगर आपको कोई crush है तो उसका भी attraction आपकी तरफ आते हुए दिखाई दे रहा है तो यह थी मेरी आपके लिए आज की reading पसंद है तो वीडियो को लाइक कीजिएगा शेयर कीजिएगा बाई